Hello everyone, welcome back to GK Codelabs. इस वीडियो में आठ मैं ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो अगर आप ग्रेजुएशन से पास हो रहे हो सीएस या आईटी में, या आप आईटी इंडस्ट्री में आना चाह रहे हो या टेक्निकल इंडस्ट्री में आना चाह रहे हो, तो पास आउट होते टाइम या उसके बाद के एक दो हफ्ते में ये आठ चीज़ें इंश्योर कर लेना कि आपको आती हों। बहुत सी चीज़ें पढ़ा दी गई होंगी ग्रेजुएशन में, बहुत सी चीज़ें नहीं हैं, तो सिंपल एक दिन में आप ये सारी चीज़ें क्लियर कर सकते हो। बहुत डीप में नहीं, लेकिन इन सब का आइडिया होना बहुत ज़रूरी है। पहला, आईटी इंडस्ट्री में आने से पहले आपको पता होना चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम्स के बारे में। सिंपल वे में बताता हूँ, ऐसा मत बोलना मैंने विंडोज़ लैपटॉप चलाया तो मुझे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये पता है, दैट्स इट. नहीं, ऑपरेटिंग सिस्टम अलग अलग अगर आपने सुने भी हैं, विंडोज़, मैक, लिनक्स और बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूशंस लिनक्स के, तो वो सब डिस्ट्रीब्यूशंस हैं। और विंडोज़ और मैक में भी सिर्फ अपीयरेंस का डिफरेंस नहीं है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम इस लिस्ट में इंक्लूड करने से मेरा मतलब है एक बार समझ लेना कि अलग अलग operating systems at the core वो क्या है, छोटी छोटी चीज़ें जो डिफरेंट है। काम तो सब एक ही कर रहे हैं, थोड़ा अलग तरह से कर रहे हैं, पर क्या कुछ ऐसा डिफरेंस भी है? और जब ये डिफरेंस पता चलेगा तो आपको लिनक्स की इंपॉर्टेंस पता चलेगी और लिनक्स बेसिक क्या है, कैसे उसमें ऑपरेट करते हैं, वही सारे काम। बहुत कम लोग होते हैं जिन्होंने कॉलेज टाइम में लिनक्स यूज़ करा हो, जो प्रोग्रामिंग के बहुत गीक्स टाइप होते हैं उन्होंने ही लिनक्स यूज़ किया होता है, मेजॉरिटी जनता ने नहीं किया होता है। तो ठीक है, यूज़ नहीं किया ठीक है, बट डिफरेंस जान लो थोड़ा बहुत, कैसे वही काम जो हम विंडोज़ में करते थे वही काम लिनक्स में कैसे करते हैं, उसका आइडिया ले लेना। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि आपको बाद में बहुत काम आने वाला है। एकदम से सरप्राइज ना हो, ओ माय गॉड वही काम हम इसमें कैसे करें, ये ये काम नहीं होना चाहिए, इसलिए इसका आइडिया होना ज़रूरी है। दूसरी चीज़, database, D B M S, database management systems, या सिंपल वे में उसमें काम कैसे करते हैं, S Q L, D B M S and S Q L. ये ब्रीफ आइडिया इसका ज़रूर ले लेना, क्योंकि भले ही सीधा आपकी प्रोफाइल हो सकता है डायरेक्टली डेटाबेस या डेटा से रिलेटेड ना हो, पर इन चीज़ों को ना एक जेनेरिक माना जाता है कि आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, बहुत डीप में नहीं लेकिन आपको पता होनी चाहिए। तो डेटाबेस में मतलब डी बी एम एस क्या होता है, D M L, D D L, S Q L क्या है, कैसे प्रोग्राम कर लिखते हैं, कैसे स्क्रिप्ट्स लिखते हैं, तो उसका एक बेसिक आइडिया ज़रूर ज़रूर से ज़रूर आपको पता होना चाहिए। अब आप आईटी इंडस्ट्री में जाना चाह रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी प्रोफाइल प्रोग्रामिंग से रिलेटेड ही हो, बट किसी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बेसिक्स होना बहुत ज़रूरी है। आप जावा ले लो, सी ले लो, सी प्लस प्लस ले लो, पाइथन, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो सकता है कि आपका किसी में इंटरेस्ट बना हो, डेवलप हुआ हो पढ़ते टाइम, तो कोई भी चलेगी। बट एक प्रोग्रामिंग, जो एक प्रोग्रामर के वे से जो उस वे में जो सोचा जाता है, उसको सोचने का थॉट प्रोसेस ही चेंज हो जाता है। कोई भी इंडस्ट्री आपको, मतलब ये आईटी इंडस्ट्री में कोई भी कंपनी आपको ऐसे जज नहीं करती मुझे यही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चाहिए। एडवांस में अगर उनको चाहिए, उनकी रिक्वायरमेंट है, पर जिनको प्रोग्रामिंग नहीं भी चाहिए ना, वो भी आपसे एक्सपेक्ट करेंगे कि आपको पता हो, तो वो वे ऑफ लॉजिकल थिंकिंग को वो जज करती हैं। अगर आपको एक भी आती होगी तो they can at least get an idea कि हाँ चलो वो लॉजिकल थिंकिंग मैं एक्सपेक्ट कर सकते हूँ नॉन प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड्स में भी। तो कोई एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बेसिक्स बेसिक्स भी चलेंगे। जब आप पास आउट हो जाओ तब प्रोफाइल अगर किसी में अप्लाई कर रहे हो उसके हिसाब से आप उसमें मास्टर कर लेना, बट बेसिक्स बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ का आइडिया अच्छे से ले लेना, क्योंकि ये एक ऐसा टोपोलॉजी आप कह लो या एक ऐसा आर्किटेक्चर है जो हर जगह आपको मिलेगा आईटी इंडस्ट्री में। तो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर होता क्या है और क्यों होता है, इसका बेसिक्स बहुत ज़रूरी है। इररिस्पेक्टिव ऑफ आप कौन से प्रोजेक्ट में कौन सी कंपनी में जा रहे हो, आपको चीज़ें समझने में आसान हो जाएंगी अगर आपका आपको इसका बेसिक पता होगा। नेक्स्ट चीज़, बहुत बेसिक्स ऑफ नेटवर्किंग बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ नेटवर्किंग के बेसिक्स क्या होते हैं, ये आईपी एड्रेस क्या होता है, सबनेट मास्क क्या होता है, कैसे ये सारी चीज़ें लिंक होती हैं, IPv4 क्या है, 6 क्या है, एक बेसिक ऑफ नेटवर्किंग बहुत ज़रूरी है। और ये सारी चीज़ें मैं इसलिए नहीं बता रहा कि आपसे इंटरव्यू में पूछी जाएंगी, मुझे पता भी नहीं आप किस चीज़ में अप्लाई कर रहे हो या करोगे। ये मैं वो बता रहा हूँ कि मिनिमम इतना तो आपको पता ही होना चाहिए अगर आईटी में आ रहे हो, चाहे आप उसमें काम करो या ना करो। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट, क्लाउड। कोई एक क्लाउड, पहले तो ओवरऑल क्लाउड क्या है, क्यों है, क्यों यूज़ कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि बस हाँ कुछ तो क्लाउड लेटेस्ट चल रहा है फिर बाद में उसमें कोर में घुसते जा रहे हो, वो ठीक है घुस जाना बाद में, पर क्लाउड का एक बेसिक आइडिया बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एज न्यू पास आउट्स मैं uh, बिल्कुल मैंने बहुत लोग देखे हैं जिनको uh, अभी एक्चुअली पता नहीं है कि क्लाउड में है क्या। मोस्टली ऐसा आंसर मिलता है कि मतलब हम जो लोकली यूज़ करते हैं वो सारे रिसोर्सेज हमारे पास होते हैं, जो कहीं और होते हैं रिसोर्सेज उनको क्लाउड बोलते हैं। तो मतलब इतना रूडिमेंट्री अंडरस्टैंडिंग नहीं होनी चाहिए, तो थोड़ा सा अच्छे से क्लाउड को समझ लेना। और एक चीज़ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट, मतलब चाहे आप थोड़ी सी लिमिटेड रख सकते हो, बट उसका नॉलेज होना ज़रूरी है, कंटेनराइजेशन। जितने कंटेनराइजेशन प्लेटफॉर्म्स हैं उसका ज़रूर, उसमें एक टैप इन ज़रूर करना है। डॉकर, क्यूबरनेटीज़, ये क्या है, बहुत मतलब स्पेसिफिक इन इस प्रोफाइल में अगर आप जाओगे तो ठीक है आप डीप में भी पढ़ लेना, बट अंडरस्टैंडिंग इसकी भी बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्वेश्चन हो सकता है डायरेक्टली आपसे ना पूछें एज अ फ्रेशर, पर आपका ना थॉट प्रोसेस काफ़ी चेंज हो जाता है अगर जब आप कंटेनराइज प्लेटफॉर्म के बारे में पढ़ते हो कि कितनी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, कोड लिखना बहुत नहीं है, कहाँ रन हो रहा है, कैसे चल रहा है, उसका ना एक थॉट प्रोसेस ही आपका चेंज हो जाएगा। एक वाइडर डोमेन में आपका दिमाग खुलेगा कि अच्छा, तो वो अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए मैंने कंटेनराइजेशन भी इस लिस्ट में इंक्लूड करा है, तो इसका आइडिया ज़रूर ले लेना। And last but not the least, very very important, version control systems. क्योंकि ये चीज़ ऐसी है जो पढ़ना तो ठीक है, आप पढ़ो, हो सकता है पढ़ाया भी गया हो, पर ये सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल करने से ही क्लियर होती है। वर्जन कंट्रोल सिस्टम जैसे कि हो गए आपके गिटहब, एस वी एन या बिट बकेट, तो ये काम कैसे करते हैं और इनमें सारा काम करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें पता होनी चाहिए। उन लोगों को ये चीज़ काफ़ी अच्छी क्लियर हो गई होगी जिन्होंने, जो CS/IT बैकग्राउंड से हैं और उन्होंने अपने थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, थोड़ा अच्छे लेवल के प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, तो उन्होंने ऑब्वियसली यूज़ किया होगा। पर अगर नहीं यूज़ किया है तो उसका ठीक ठाक सा आइडिया ले लेना। तो ये थे वो आठ पॉइंट्स जो मुझे लगता है कि इसका तो कोई और ऑप्शन ही नहीं है। आप भले ही लिमिटेड लेवल पे उस चीज़ को पढ़ो, पर ये क्या होता है, अगर स्टिल ये क्वेश्चन है तो प्लीज़ एक हफ्ता दो हफ्ता लगाओ, बहुत लंबी चीज़ नहीं है, बिल्कुल मास्टर नहीं हो जाना है किसी में, पर अप्लाई करने जा रहे हो कहीं पे या कोई प्रोजेक्ट भी बनाने जा रहे हो, इन सब चीज़ का बेसिक आइडिया ज़रूर ले लेना। आपके प्रोजेक्ट को वो एक नेक्स्ट पॉसिबल लेवल पे अगर ले जाएगा, अगर आप मतलब सेल्फ प्रोजेक्ट भी कोई बना रहे हो, तो ये सारी चीज़ें कंटेनराइजेशन, क्लाउड और ये अगर मेरे कहने से ये लिस्ट फॉलो कर लिया और एक्सप्लोर कर लिया तो हो सकता है आप उसको और भी इवॉल्व कर पाओगे और एनीवेज करियर में आगे हेल्प तो करेगा। तो इतना ही था इस वीडियो के लिए, और बहुत से ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स मैं लाता रहूँगा। Please subscribe to GK Codelabs.